हे एवरीवन तो आज हम कुछ बहुत ही यूनिक सा ट्राई करने वाले हैं और हमें देखना है कि ये हैक सच में काम करता है या नहीं। तो मैंने ले लिया है ऑयल और सारे चाम को ग्रीस कर दिया है और I don't know whether आपको पता चला कि नहीं कि मैं क्या करने वाली हूँ। अगर आपको पहले ही पता चल गया तो प्लीज़ कमेंट कर देना कि आपने पहले ही पता चल गया था, और अगर नहीं तो फिर इसे वीडियो को ध्यान से देखिए और देखिए क्या मैजिक करने वाले हैं आज हम। तो बस मैंने सारे चार्म्स को ग्लू गन की हेल्प से कवर कर दिया है और इन्हें ड्राई करने के लिए छोड़ दिया है और ड्राई होने के बाद ये खुद अपने आप प्लास्टिक से निकलने लगेंगे। तो यहाँ पे बस अब मैं जा रही हूँ ट्राई करने की ये निकल रहे हैं या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि ये इजीली निकल जा रहा है क्योंकि हमने इसमें ग्रीसिंग कर रखी थी। और अब फाइनली हमें इसे चार्म्स भी अलग करने हैं। तो ये थोड़ा सा ट्रिकी प्रोसेस है, इसे आपको बहुत आराम से करना है और बहुत ज़्यादा प्रेशर भी नहीं लगाना है, वरना ये ग्लू I guess फट भी सकता है। तो इसलिए बी केयरफुल एंड आराम आराम से धीरे धीरे से हम चार्म्स को इसमें से निकाल लेंगे। और ये बाहर आ भी रहा था, तो ऑयलिंग आपने अच्छी से करनी है, ये इसकी ट्रिक है। और फिर अब देखते हैं कि शेप कैसा इसका आता है। तो मैं भी बड़ी एक्साइटेड थी कि सच में ये शेप आएगा या नहीं। और जैसे ही मैंने चार्म को इससे अलग किया तो I was super surprised because वो एग्जैक्टली सेम शेप आया था। और मुझसे तो वेट नहीं हो रहा मैं कब इसमें क्ले डाल के चेक करूँ कि सच में ये बन भी रहा है या बस शो हो रहा है। बट अभी हमने बाकी सारे चार्म्स को भी अलग करना है ग्लू गन की, I mean glue stick की स्टिकनेस से। और यहाँ पे मैंने सारा कुछ ट्राई किया, पर ये वाला मुझे देखने में ही लग रहा था कि पता नहीं शायद हो ना हो। और विंग वाला तो मेरा फेवरेट था, बट मुझे डर लग रहा था, इसीलिए मैंने सोचा सबसे पहले इसे ही कर लेते हैं। और इसे निकालते टाइम मेरा छाम भी टूट गया था, बट स्टिल शेप काफ़ी सही आया था यार, लाइक मुझे तो बहुत पसंद आया। और ऐसे ही अब मैंने सारे अलग-अलग सबको अलग करने का ट्राई किया है यहाँ पे। और हार्ट वाला मेरा फेवरेट था क्योंकि ये काफ़ी इजीली बाहर आ गया था और इसका शेप भी काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट आया था। और ये लास्ट वन भी थोड़ा निकालने में मुझे प्रॉब्लम हुई, बट देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे कितने सही सही शेप्स आए हैं जितने हमने एलिमेंट्स यूज़ किए थे। तो फाइनली आपको पता चल ही गया होगा कि मैंने यहाँ पे बनाया है ग्लू गन की हेल्प से मोल्ड। और अब हम इसमें क्ले डाल के ट्राई करेंगे कि हाँ, ये वाला मेरा मोल्ड ख़राब हो गया था क्योंकि इसमें एक होल रह गया था और उतनी अच्छी फिनिशिंग भी नहीं आई थी। तो अब फाइनली हम वो करने जा रहे हैं जिसका आपके साथ साथ मुझे भी काफ़ी इंतज़ार था। तो अब मैंने ले लिया है क्ले, इसकी बॉल बना ली है और अब मैं फाइनली हमारे ग्लू वाले मोल्ड में इसे डाल के ट्राई करने जा रही हूँ कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं। And here is the results. O M G, मतलब जस्ट लुक कितना ज़्यादा परफेक्ट है ये, एकदम डिट्टो सेम टू सेम। और फिर मैंने सेकंड वाले मोल्ड में भी ऐसे ही क्ले डाल के देखा तो ये भी सही आया था। लाइक मुझे बहुत अच्छा तो नहीं लगा ये वाला शेप, बट स्टिल गुड। फिर हमने ये मेरा फेवरेट हार्ट वाला ट्राई किया एंड इसका भी शेप काफ़ी कमाल का था यार, लाइक सीरियसली मुझे तो इतनी खुशी हुई ना। और ये मेरा सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल वाला मोल्ड था और मुझे डर भी लग रहा था कि अगर ये नहीं आया ना तो फिर तो सारी मेहनत पे पानी फिर गया।
बट स्टिल मैंने अच्छे से ट्राई किया और जब मैंने इसे मोल्ड से बाहर निकाला तो यार खुद ही देख लो क्या हो गया। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा सही आया था यार इसका शेप। तो do try and let me know video कैसा लगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, चैनल पे नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर।